हेलो नमस्कार दोस्तों दोस्तों मैं Surendra सिंह आज आप सभी पीएफ मेंबर के लिए ईपीएफओ से संबंधित एक नया अपडेट, नई जानकारी केवाईसी के बारे में लेकर आया हूं। जी हाँ दोस्तों, पहले दोस्तों जो भी बैंक की केवाईसी आप कर रहे थे तो वो पहले डायरेक्ट ही बैंक अप्रूव कर रही थी, ठीक है दोस्तों। लेकिन अभी वो क्या प्रॉब्लम आ रही है तो वो दोस्तों आपको मैं वीडियो में आगे बताऊँगा, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों दोस्तों यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब के साथ ही दोस्तों यदि आपको वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक जरूर करना ताकि मैं आपको इस प्रकार की हेल्पफुल वीडियो लाता रहूं। दोस्तों अब मैं आपको कि बैंक केवाईसी में क्या प्रॉब्लम आ रही है तो उसके लिए मैं आगे आपको लेकर चलता हूँ, ठीक है। तो
मैं मोबाइल स्क्रीन पर आने के बाद ईपीएफओ के ऑफिशियल वेबसाइट पर आ गया हूँ। यहाँ पर आपको यूएनएन पासवर्ड है, कैप्चर कोड फिल करना है, ठीक है दोस्तों। तो मैं आपको यहाँ पर यूएनएन पासवर्ड का कैप्चर कोड फिल करके मिलता हूँ, ठीक है दोस्तों। मैंने अपना यूएनएन पासवर्ड है, कैप्चर कोड फिल कर दिया। अब यहाँ पर दबाने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा, इसमें आपको नीचे चलना है, यहाँ पर लेटर पर दबाना है, ठीक है दोस्तों। तो पीएफ केवाईसी के अपडेट के बारे में जानने के लिए सबसे पहले आपको मैनेज पे जाना है। मैनेज पे जाने के बाद केवाईसी में आपको दबाना है, ठीक है दोस्तों। तो केवाईसी पे जाने के बाद दोस्तों जैसे ही आप बैंक की केवाईसी करते हैं तो आपकी बैंक की केवाईसी अप्रूव्ड हो जाती है ऐसे तो, ठीक है दोस्तों। क्योंकि दोस्तों पहले एक नया अपडेट आया था कि एसबीआई की जो भी केवाईसी है वो डायरेक्ट बैंक के थ्रू ही वेरीफाई हो जाती थी, आपको एम्प्लॉयर की ज़रूरत नहीं पड़ती थी, ठीक है दोस्तों। इस प्रकार से आप देख सकते हैं, इसमें देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर जो भी एसबीआई की केवाईसी है वो वेरीफाई ऑनलाइन बाई बैंक के थ्रू होगी दोस्तों, ठीक है दोस्तों। किसी एम्प्लॉयर की ज़रूरत नहीं थी क्योंकि यहाँ पर एम्प्लॉयर लिखा आ जाता वेरीफाई ऑनलाइन बाई बैंक। पहले ये बहुत अच्छा अपडेट निकाला था ईपीएफओ ने, लेकिन दोस्तों इसको अभी चेंज कर दिया है ईपीएफओ ने। वो क्या कर दिया है वो दोस्तों मैं आपको आगे बताता हूँ। अब दोस्तों जैसे ही अपन बैंक की केवाईसी को करते हैं, बैंक की केवाईसी सबसे पहले स्टेटस में क्या लिखा आता है, verification under process. इसका मतलब क्या है कि आपकी जो भी बैंक की केवाईसी है वो पहले बैंक के पास जाएगी, ठीक है दोस्तों। तो बैंक उसको अप्रूव कर देगा। बैंक बैंक अप्रूव करने के बाद यहाँ पर आपके पास लिखा आ जाएगा digital pending by with by employer, कि आपके एम्प्लॉयर के द्वारा ही अप्रूव होगा। पहले दोस्तों ये बहुत अच्छा अपडेट है, लेकिन अभी ईपीएफओ ने इसको चेंज कर दिया है कि अब बैंक की केवाईसी एसबीआई बैंक की भी अब एम्प्लॉयर ही अप्रूव कर पाएगा, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों ये आपके लिए बहुत अच्छा अपडेट था। तो दोस्तों यदि आपको अपडेट अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें। लाइक के साथ ही दोस्तों यदि आपको कोई भी प्रॉब्लम आए तो मुझे आप मेरे Instagram I'd है उस पर मैसेज करके मेरे से पूछ सकते हैं, ठीक है दोस्तों। दोस्तों वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।